ओम नमः शिवाय। दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन पर्स में रख ले यह एक चीज, पूरे साल जमकर मिलेगा पैसा। दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन व्रत करना, पूजा पाठ करना, भगवान शिव के मंत्रों का जाप करना और रात्रि जागरण करना, इन सभी चीज़ों का विशेष महत्व होता है। महाशिवरात्रि के दिन शिव जी की उपासना अमोघ मानी जाती है। अगर इस दिन आप भगवान शिव की पूजा अर्चना करते हैं विधि विधान से, तो आपकी सारी मनोकामनाएं महादेव जरूर पूरा करते हैं। तो दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन पर्स में आपको ऐसी कौन सी खास चीज़ रखना है जिससे आपको पूरे साल जमकर मिलेगा पैसा। जी हाँ दोस्तों, इस दिन आपको पर्स में ऐसी कौन सी खास चीज़ रखनी है जिससे आपकी धन संबंधी सारी समस्याएं दूर हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों, हर इंसान चाहता है कि वो पैसे वाला बने, करोड़पति बने, उसके जीवन में पैसा ही पैसा हो और इसलिए वो काफ़ी मेहनत भी करता है, जी तोड़ लगातार मेहनत करता है, लेकिन इसके बाद भी जो है कि उसे सफलता नहीं मिलती, उसके जीवन में धन का अभाव हो जाता है, धन की कमी हो जाती है। ऐसे में दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन कुछ खास उपाय करके आप महादेव की विशेष कृपा प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि महाशिवरात्रि का दिन ऐसा होता है जिस दिन महादेव जल्द ही प्रसन्न हो जाते हैं। इसलिए इस दिन जो भी उपाय मैं आपको बताऊंगा वो जरूर करना, जिससे आपकी धन संबंधी सारी समस्याएं दूर होकर आपके जीवन में पैसा ही पैसा आएगा। आपके नौकरी, व्यवसाय और तरक्की में जो बाधाएं आ रही है वो दूर होकर आपके जीवन में छप्पड़ फाड़ के पैसा आएगा। आप खूब तरक्की करेंगे। भगवान शिव की कृपा पूरे साल आप पर बरसती रहेगी। तो दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन आपको क्या करना है? तो दोस्तों, इस दिन आपको सबसे पहले तो शिव मंदिर में जाना है और पूरे श्रद्धा भाव से पूजा अर्चना करनी है। महादेव को बेलपत्र चढ़ाना है, कच्चा दूध चढ़ाना है। इसके बाद वहाँ जो चावल चढ़ा हुआ होता है, जी हाँ दोस्तों ध्यान दीजिए, वहाँ जो चावल चढ़ा हुआ होता है उसमें से ग्यारह साबुत चावल आपको ले लेना है।
और श्रीम श्रीम बोलकर अपने पर्स में रख लेना है। इस चावल को आपको इस प्रकार से रखना है ताकि किसी को नजर ना आए। आप इस चावल को कागज की पुड़िया में बांध कर भी अपने पर्स में रख सकते हैं या आपके व्यापार के स्थल पर भी आप इसे रख सकते हैं। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, किसी भी शिव मंदिर में जाके सबसे पहले तो श्रद्धा भाव से पूजा अर्चना करनी है। उसके बाद में वहाँ जो चावल चढ़े हुए हैं उसमें से ग्यारह साबुत चावल आपको ले लेना है और श्रीम श्रीम बोलकर अपने पर्स में रख लेना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके पर्स में सदैव पैसा रहेगा, इससे आपकी तरक्की होगी। क्योंकि चावल जो है इसे अछत कहा जाता है। अछत यानी न समाप्त होने वाला धन, इसे लक्ष्मी स्वरूप भी कहा जाता है। ये उपाय करने से अचानक आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा और तेजी से आप विकास करना शुरू कर देंगे। साथ ही दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन शिव मंदिर में जो चढ़ाए हुए फूल होते हैं वो भी आप अपने साथ ला सकते हैं और इसे अपने पर्स में रखें या आपकी तिजोरी या अलमारी में रखें, इससे भी विशेष लाभ होता है। जय भोलेनाथ।